Hello everyone and welcome back to KSEZ Solutions आज के इस वीडियो में जो हम टॉपिक डिसकस करने जाने हैं वो है Cloud Deployment Models वेल इसके इंदर टोटल चार टाइपस के Clouds आते हैं यह पॉब्लिक Clouds, ट्राइबिट Clouds, Hybrid and Community Clouds यह चारो टाइपस of Clouds हैं हर वीडियो में एक एक टाइप of Clouds को देखेंगे तो इस वीडियो में हम देखेंगे पॉब्लिक Clouds क्या होते हैं पेपल में अगर आपको question आता है कि write a note on Cloud Deployment Models तो आपको यह चारो टाइपस of Clouds explain करके आने in detail right so public cloud क्या होते हैं guys public cloud का सबसे best example है AWS Amazon Web Services आप सभी use करते हो अब वह पॉब्लिक Cloud क्यों कहलाता है क्योंकि जो Amazon है वो अपनी जो services है बाकी सब जनता को provide कर रहा है कुछ पैसे लेकर जिसे हम कहतें pay for use यह दिखो it can offer any kind of service that is infrastructure, platform, applications, etc हमें किसी भी चीज़ को खुद बनाना नहीं पड़ता उसको maintain करना नहीं पड़ता किसी एक बंदे ने वो सब चीज़े बना दी infrastructure बना दिया, platform दे दिया, applications बना दी हम बस उसे पैसा देते हैं कि भाईया यह ले पैसा मुझे कुछ time के लिए अपनी services यूज़ करने दे जितनी देर के लिए मैंने वो service यूज़ करने हैं मैं उसे कर लेता हूँ So these are public clouds यह उनके बारे में कुछ-कुछ बाते लिखें आए इनको देखतें क्या है open to all well यह public clouds open to all है जैसे private होता है एक particular community के लिए होता है एक particular organization के लिए होता है वैसी जो public clouds है उसका totally opposite सभी के लिए open है Amazon Web Services का जो cloud है हर user के लिए open है चाहे वो किसी भी country में क्यों ना belong करता हूँ ठीक है Next, resources get shared with all बिलकुल उसके जो resources है Amazon Web Services के जो भी चीज हमें चाहिए हम उसे पैसा देते है resources खरीद सकते है सभी के साथ resources shared हो जाते है deployed globally इसका मतलब है कि जो इसके data center है data center अब इसका ग्या मतलब है data center एक वो जगा होती है जहाँ सारा का सारा hardware जो है cloud का सारा का सारा hardware उस जगा पर deployed होता है उस cloud की जो maintenance है उस data center में होती है वो cloud की जो deployment है उस जगा में होती है जैसे बहुते data center ये data centers जितने जादे एक company के होंगे उतनी जादी अच्छी उस company की services प्रवाइड होंगी इसलिए जो Amazon Web Services है बहुत टॉप का है क्यों क्योंकि उसने जो अपना cloud है उसे deploy किया हुआ है globally मतलब उसने different countries में अपने data centers बना के रखे हुआ है next है less secure अब देखो जो public cloud है वो less secure है as compared to a private cloud ठेक है यहाँ पे जो आपके hack होने के chances जो भी phishing वागे तक बहुत सारे जो cloud security के जो against चीज़ें है वो सब होने के chances हो सकते है more risky अब देखो less secure है तो more risky यह point आएगा ही आएगा less expensive बिल्कुल मैंने एक video डाली थी laws of cloudonomics की जिसमें हमने first law जो पढ़ा था वो भी ECQ based था utility services cost more even though they cost less उसका भी यही मतलब था जिसमें हम बोलते हैं कि अगर आज मैं एक cloud start करना जाता हूँ मैंने एक startup start किया मैं उसके लिए अपना ही एक cloud अगर establish करूँगा तो उसे maintain करने के लिए उसे बनाने के लिए उसका सारा खच्चा मुझे खुद को उठाना पड़ेगा hypothetically यह जियूम करो उसमें एक करोड रुपया लग दिया ठीक है on the other hand मैंने एक बंदा है जिसने वो cloud सब कुछ बनाया हुआ उसे वो सब जो जो मुझे चीज़े चाहिए उस बंदे को पैसा दिया उसे वो सब चीज़े यूस कर ली उसमें मुझे 40 लाख रुपय पड़ा तो मुझे क्या फाइदे मन्द हुआ एक करोड या 40 लाख naturally 40 लाख वाला फाइदे वाला हुआ इसलिए बोलते है these are less expensive जितना हमें यूस करना है उसका पैसा दिया यूस कर लिया ठीक है next है use basically by startups बिल्कुल कोई भी बन्द है आज startups इतने जादे क्यों फैल रहे है just because हमें cloud को खुद बनाना नहीं पड़ता खुद उसको established data center को नहीं establish करना पड़ता उसके maintenance हमारा काम नहीं है हम बस पैसा देते हैं जो cloud service provider है जो हमें service चाहिए उसे use कर लगते है इसलिए startups महुँआ जादा common है last point multi-tenancy is its main feature multi-tenancy का मतलब है कि ये at a time बहुत सारे लोगों को handle कर सकता है ये नहीं होता कि अगर मैंने infrastructure as a service जो कि हम एक वीडियो में देखेंगे अगर मैंने cloud service provider से infrastructure की मांग की तो वो मुझे कह देए नहीं भीया मैं अभी तुमें नहीं दे सकता क्यों? क्योंकि मैंने infrastructure किसी और एक company को अभी के लिए दे दिया है वो एक ही time पे हजारों लोगों को satisfy कर सकता है हजारों लोगों को infrastructure दे सकता है ऐसे applications दे सकता है उनका access दे सकता है ठीक है? तो multi-tenancy इसका एक main feature है यह रहा है इसका एक diagram जो कि आप paper में बनाओगे तो यार एक impact अच्छा पढ़ जाता है ठीक है? diagram है एक जगा थी USA वहाँ से cloud service user है एक इंडिया से है यह cloud service provider है जिसका service S1, S2, S3 है और यह services वह globally लोगों को provide कर रहा है राइट? तो वाइस यह था हमारे brief discussion on what are public clouds I hope आपको यह video अच्छा लगा अगर अच्छा लगा यार तो तीन magical चीज़े ज़रूर कर देना वीडियो को like करना वीडियो को share करना and yes, मिरे चैनल को subscribe ज़रूर कर देना Thank you so much